Hello everyone, welcome to NET Biology. Today we will discuss about some important questions for CSIR NET Life Science examination in the topic Inheritance Biology or Genetics, 8th unit of the syllabus. अगर हम सिलेबस देखें CSIR NET life science का, उसमें एट्थ यूनिट है inheritance biology जो रिलेटेड है genetics से। इसमें सारे ही टॉपिक्स genetics के जो भी टॉपिक्स होते हैं वो इंक्लूड किए गए हैं। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम part B के questions के साथ डील करेंगे। इस पर्टिकुलर वीडियो में part B के क्वेश्चन जो previous years में आ चुके हैं उन सारे questions के बारे में हम डिस्कस करेंगे। उनमें से कुछ questions के बारे में इस पर्टिकुलर वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। First question is aneuploid females with only one X chromosome is a characteristic of individual with aneuploid females. सबसे पहले एन्यूप्लॉइडी का मतलब हमको पता होना चाहिए। क्रोमोसोमल म्यूटेशन में एक एन्यूप्लॉइडी आता है, एक पॉलीप्लॉइडी आता है। पॉलीप्लॉइडी का मतलब है जब एक से ज़्यादा सेट प्रेजेंट हो किसी एक पर्टिकुलर सेल में। सेल में न्यूक्लियस होता है जहाँ पे क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होते हैं। क्रोमोसोम्स अगर इन केस ऑफ ह्यूमन हम बात करें तो वहाँ पे 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम प्रेजेंट है, मतलब 46 क्रोमोसोम्स हैं। ऐसे ही अगर पॉलीप्लॉइडी वाली कंडीशन में ये जो सेट है या तो ये डुप्लीकेट हो जाए, या तो तीन सेट हमको मिल सकते हैं, या तो दो सेट मिल सकते हैं। ऐसे ही मतलब 23 पेयर्स क्रोमोसोम्स की जगह 46 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स मिलेंगे एक ही सेल में। तो इस वाली कंडीशन को, और हो सकता है कि ये तीन बार ऐसे डुप्लीकेट हो जाएं, तीन सेट हमको मिल जाएं, मतलब जो पहला वाला क्रोमोसोम है, पहला वाला जो सेट है वहाँ पे दो क्रोमोसोम ना होके चार क्रोमोसोम हो, या हो सकता है कि छः क्रोमोसोम हो। और ये सारा कंडीशन केवल एक में ना होके सारे ही क्रोमोसोम्स के साथ होता है। तो ये वाली कंडीशन कहलाती है पॉलीप्लॉइडी, जब पूरा सेट ही डुप्लीकेट हो रहा है। और एक दूसरी कंडीशन है जिसे कहते हैं एन्यूप्लॉइडी। ये कंडीशन ऐसी होती है कि इनमें से जो पूरे 23 पेयर्स हैं इनमें से कोई एक पेयर ऐसा हो जिसमें डुप्लीकेशन हो जाए। ऐसा हो सकता है कि दो क्रोमोसोम्स और ऐड हो जाएं, या एक क्रोमोसोम और ऐड हो जाए, या एक क्रोमोसोम माइनस हो जाए, या एक भी क्रोमोसोम ना प्रेजेंट हो किसी एक पेयर के साथ। ऐसा नहीं कि सबके साथ होगा। तो ये कंडीशन कहलाती है एन्यूप्लॉइडी, और ये किसी भी क्रोमोसोम्स के साथ हो सकता है, किसी भी सेट के साथ हो सकता है, आ, मतलब सोमैटिक क्रोमोसोम्स के साथ भी और सेक्स क्रोमोसोम्स के साथ भी। ठीक है, तो ये कंडीशन है एन्यूप्लॉइडी की। और यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा है एन्यूप्लॉइड फीमेल्स, मतलब ये जो एन्यूप्लॉइडी हो रही है ये सेक्स क्रोमोसोम से रिलेटेड है, क्योंकि अगर सोमैटिक में होगा तो वो मेल और फीमेल दोनों में हो सकता है, लेकिन यहाँ पे फीमेल्स के केस की बात हो रही है तो ये कंडीशन क्या होगी, ये कंडीशन होगी किसके साथ, जो सेक्स क्रोमोसोम होते हैं उनके साथ। ठीक है, एन्यूप्लॉइडी चार टाइप की हो सकती है। एक ऐसी कंडीशन हो सकती है जब क्रोमोसोम्स तीन प्रेजेंट हो, मतलब सेट में तो प्रेजेंट होते ही हैं, जैसे एक्स एक्स क्रोमोसोम प्रेजेंट है, ये एक सेट है, ये एक सेट है, इसमें एक पेयर क्रोमोसोम प्रेजेंट है। हो सकता है कि एक क्रोमोसोम और ऐड हो जाए, ये कंडीशन कहलाती है ट्राइसोमी। और हो सकता है कि दो और ऐड हो जाए, मतलब ये दो नए ऐड हो गए, तो ये वाली कंडीशन कहलाती है टेट्रासोमी, जब चार प्रेजेंट हो। जब केवल तीन प्रेजेंट हो तो ट्राइसोमी। हो सकता है कि ये तीनों ही गायब हो जाएं, मतलब दो तो पहले से ही प्रेजेंट थे, दो तो हर एक नॉर्मल कंडीशन में होता है। हो सकता है कि केवल एक ही सेल में प्रेजेंट हो, हो सकता है केवल एक ही सेल में प्रेजेंट हो, एक ही क्रोमोसोम, कोई भी क्रोमोसोम हो सकता है, सोमैटिक भी और सेक्स क्रोमोसोम भी। हो सकता है कि केवल एक ही एक्स क्रोमोसोम प्रेजेंट है, ये कंडीशन मोनोसोमी कहलाती है। और हो सकता है कि एक सेट में जहाँ पे दो क्रोमोसोम होने थे वहाँ पे एक भी क्रोमोसोम प्रेजेंट ना हो, ये बहुत रेयर केस हो सकता है। ऐसी कंडीशन कहलाती है नलीसोमी। तो यहाँ पे क्या क्वेश्चन है, aneuploid females with only one X chromosome, और यहाँ पे सेक्स क्रोमोसोम्स की बात हो रही है, जहाँ पे एक्स एक्स होना था वहाँ पे केवल और केवल एक्स प्रेजेंट है, मतलब ये कौन सी कंडीशन है, मोनोसोमी प्रेजेंट है यहाँ पे। तो ये कौन सी एन्यूप्लॉइडी है, मोनोसोमी, ठीक है। ये बता रहा है इन ऐसी कंडीशंस को स्पेसिफिक नेम दिए गए हैं, जो एक सिंड्रोम की तरह हम ले सकते हैं, एक डिसऑर्डर की तरह ले सकते हैं, और यहाँ पे हमको इन स्पेसिफिक नेम्स को दिया गया है और हमको बताना है कि ये वाली कंडीशन क्या कहलाती है। ऑप्शंस है cri du chat syndrome, Klinefelter syndrome, Down syndrome and Turner syndrome. तो इन चारों के बारे में एक बार बात कर लेते हैं। सबसे पहला है क्राइडू चैट सिंड्रोम, इसे कैट्स क्राई और फाइव पी माइनस सिंड्रोम भी कहा जाता है। It is a chromosomal condition that result when a piece of chromosome five is missing. हम सेक्स क्रोमोसोम की बात कर रहे थे और इनमें से केवल और केवल दो ही ऐसी कंडीशंस हैं जो सेक्स क्रोमोसोम में म्यूटेशन से रिलेटेड हैं, बाकी दो सोमैटिक जो क्रोमोसोम्स होते हैं उनसे रिलेटेड है। जैसे फाइव वाला जो पोर्शन है, फाइव जो क्रोमोसोम है वहाँ पे भी दो क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होंगे फिफ्थ वाले पेयर में, और यहाँ पे हो सकता है कि किसी एक पेयर या किसी एक क्रोमोसोम में कोई पीस जो है वो मिसिंग हो, आ, किसी भी आर्म का हो सकता है, पी आर्म क्यू आर्म होती है क्रोमोसोम की, तो वहाँ पे से किसी एक आर्म का अगर आ, कोई पार्ट मिसिंग है या कोई पीस मिसिंग है तो उस कंडीशन में ये वाला सिंड्रोम होता है, ये वाली डिसऑर्डर होती है। इसमें क्या होता है, बच्चा जो होता है वो बिल्ली की तरह रोता है, ऐसी कंडीशंस आती है इसमें। फिर दूसरा है डाउन सिंड्रोम, ये भी रिलेटेड है सोमैटिक जो क्रोमोसोम्स होते हैं उनसे। क्रोमोसोम 21 डिसऑर्डर, ये 21 क्रोमोसोम में होने वाला डिसऑर्डर है या म्यूटेशन है।
इसमें क्या होता है, ट्राइसोमी हो जाती है क्रोमोसोम नंबर 21 की, मतलब दो प्रेजेंट थे तो यहाँ पे एक और प्रेजेंट हो जाएगा, तो ये कंडीशन कहलाती है डाउन सिंड्रोम, और ये भी सेक्स क्रोमोसोम से रिलेटेड नहीं है। बाकी के दो जो हैं वो सेक्स क्रोमोसोम से रिलेटेड हैं, जैसे Klinefelter syndrome and Turner syndrome. तो पहले टर्नर सिंड्रोम की बात करते हैं। एक ऐसी कंडीशन हो सकती है जहाँ पे एक लड़का हो या एक लड़की हो, राइट। अगर दोनों ही एक्स एक्स क्रोमोसोम प्रेजेंट है सेक्स क्रोमोसोम में, तो ये क्या होगा, एक लड़की होगी, और अगर एक्स और वाई प्रेजेंट है तो लड़का, ठीक है, तो बॉय होगा। टर्नर सिंड्रोम एक ऐसी कंडीशन है जिसमें फीमेल्स जो होती हैं वो केवल एक एक्स क्रोमोसोम्स को कंटेन करती है, ठीक है। तो हमको यही क्वेश्चन पूछा गया था, लेकिन ऐसी कंडीशन भी हो सकती है, ये तो मोनोसोमी की बात हुई। अगर हम एन्यूप्लॉइडी में ट्राइसोमी की बात करें या टेट्रासोमी की बात करें तो ऐसी कंडीशंस भी तो हो सकती है जिसमें एक्स एक्स और ट्रिपल एक्स हो जाएं या चार एक्स हो जाएं, ट्राइसोमी वाली कंडीशन। तो ये वाली कंडीशन कहलाती है poly X females. Poly X females जिसमें एक से, अ, दो से ज़्यादा, अ, क्रोमोसोम्स प्रेजेंट है, यानी कि ट्राइसोमी टेट्रासोमी वाली कंडीशंस है। ऐसी फीमेल्स स्ट्राइल भी हो सकती हैं और फर्टाइल भी हो सकती हैं, और मेंस्ट्रुएशन भी इनमें पाया जाता है। मेंटल प्रॉब्लम थोड़ी बहुत होती है, अ, दिमाग की तौर पे ये थोड़ी वीक होती है। फिर है क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, लास्ट बच गया। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम मेल्स में मिलता है। In case of male X और वाई क्रोमोसोम्स प्रेजेंट है। अगर मोनोसोमी हुई, नलीसोमी हुई, तो ये इंडिविजुअल का, अ, जो, अ, इंडिविजुअल का जो लाइफ है वो हम इमेजिन नहीं कर सकते हैं। अगर सेक्स क्रोमोसोम में नलीसोमी है तो मतलब एक भी क्रोमोसोम प्रेजेंट नहीं है, तो ऐसा इंडिविजुअल, अ, ऐसे इंडिविजुअल की डेथ हो जाती है इस कंडीशन में। तो यहाँ पे नलीसोमी नहीं मिलेगी, मोनोसोमी अगर मिलेगी तो वो केवल फीमेल्स के केस में होगी, जैसे कि हम टर्नर सिंड्रोम की बात कर रहे थे। मेल के केस में ऐसा नहीं हो सकता है क्योंकि अगर वाई हट गया तो एक्स क्रोमोसोम बच जाएगा जो टर्नर सिंड्रोम है, और अगर एक्स हट गया तो वाई का कोई मतलब होता नहीं है, केवल ये वाला क्रोमोसोम मेल के केस में प्रेजेंट नहीं होता है, राइट। तो यहाँ पे मोनोसोमी की कंडीशन नहीं आती है, ट्राइसोमी टेट्रासोमी वाली कंडीशन आती है, जिसमें हो सकता है कि दो एक्स क्रोमोसोम हो, दो वाई क्रोमोसोम प्रेजेंट हो, टेट्रासोमी। हो सकता है केवल एक एक्स प्रेजेंट हो, दो वाई प्रेजेंट हो, ट्राइसोमी, वाई की ट्राइसोमी। और हो सकता है कि दो एक्स प्रेजेंट हो, एक वाई प्रेजेंट हो, ऐसा भी हो सकता है, तीन एक्स प्रेजेंट हो और वाई प्रेजेंट हो। तो ये कंडीशंस हो सकती है ट्राइसोमी टेट्रासोमी मेल के केस में, और ये कंडीशन कहलाती है क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम। मेल के केस में एक, अ, सिंड्रोम मिलता है जिसका नाम है क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम। इस कंडीशन में जो पर्सन होता है वो एक से ज़्यादा वाई क्रोमोसोम को कंटेन कर सकता है, एक या एक से ज़्यादा, और मल्टीपल एक्स क्रोमोसोम्स को भी कंटेन कर सकता है। ये, अ, जो केस है ये मेल के केस में मिलता है, और इस केस में मेल जो होते हैं वो स्टेराइल होते हैं। टर्नर सिंड्रोम में भी फीमेल्स स्टेराइल होती है, ठीक है।
तो यहाँ पे जो क्वेश्चन था उसका आंसर हमको मिल गया, एन्यूप्लॉइडी इन फीमेल्स। एन्यूप्लॉइडी में भी मोनो, जो मोनोसोमी है, मोनोसोमी वाली कंडीशन फीमेल में अगर मिलती है तो वो टर्नर सिंड्रोम कहलाता है, ठीक है। और अगर वो ट्राइसोमी टेट्रासोमी हो गई तो पॉलीएक्स फीमेल कहलाएगी। ये क्वेश्चन ज़्यादा नहीं पूछा जाता है, क्वेश्चन इन्हीं दो सिंड्रोम्स में से आता है, Klinefelter and Turner syndrome. तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, टर्नर सिंड्रोम वाला, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a mechanism that can cause a gene to move from one linkage group to another is. ये क्वेश्चन आ चुका है जून 2011 में। क्वेश्चन क्या है, ऐसा कौन सा मैकेनिज्म है फॉलोइंग ऑप्शंस में से जिसके थ्रू जीन जो है वो मूव कर सकते हैं एक लिंकेज ग्रुप से दूसरे लिंकेज ग्रुप में। तो इससे पहले हमको ये जानना ज़रूरी है कि लिंकेज ग्रुप क्या हुआ, लिंकेज क्या हुआ। तो लिंकेज का मतलब क्या होता है, अगर क्रोमोसोम्स हैं, जैसे हम हर क्रोमोसोम एक पेयर में प्रेजेंट होता है, ऐसे ही दो क्रोमोसोम्स यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। मान लीजिए ये फर्स्ट वाला पेयर है, ऐसे ही हमारे पास 23 पेयर्स प्रेजेंट हैं। तो ये दो जो दो क्रोमोसोम्स हैं इनमें जीन्स होंगे, जीन्स से मिलकर क्रोमोसोम्स में क्या होते हैं, जीन्स प्रेजेंट होते हैं। तो अगर कोई दो जीन्स और ये दोनों ही क्रोमोसोम्स जो पेयर में प्रेजेंट होते हैं वो कहलाते हैं होमोलॉगस क्रोमोसोम, ठीक है। इनका जो कंपोजिशन है, जीन कंपोजिशन, वो एकदम सेम होता है, मतलब एलील्स अलग हो सकते हैं, कैरेक्टर्स अलग अलग हो सकते हैं, कैरेक्टर्स के जो दो टाइप के रेसेसिव और डोमिनेंट हो सकते हैं, लेकिन वो जो दोनों ही जीन्स प्रेजेंट हैं इसमें भी और इसमें भी, वो दोनों ही जीन केवल एक ही कैरेक्टर को डिफाइन करेंगे। ऐसा नहीं कि एक किसी अदर कैरेक्टर को, आई कलर को डिफाइन कर रहा है, आई कलर को रिप्रेजेंट कर रहा है, और दूसरा जीन जो उसी के साथ प्रेजेंट है वो हेयर कलर को डिफाइन कर रहा है, हेयर कलर को रिप्रेजेंट कर रहा है, ऐसा नहीं होगा। दोनों ही जीन्स क्या होंगे, केवल एक ही, अगर हेयर कलर को आइडेंटिफाई कर रहा है, हेयर कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल है तो वो हेयर कलर के लिए ही दोनों ही रिस्पॉन्सिबल होंगे। हो सकता है कलर में इसमें चेंजेस आ सकते हैं, एक ब्लैक कलर के लिए हो, एक ब्राउन कलर के लिए हो, लेकिन दोनों ही केवल एक कैरेक्टर की ही इनहेरिटेंस करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। तो ये वाले क्रोमोसोम्स कहलाते हैं होमोलोगस क्रोमोसोम, जिनमें कंपोजिशन जीन का एक जैसा है, एक ही कैरेक्टर को ये शो करते हैं। अगर ये जीन्स, जैसे मान लीजिए ये एक एक्स क्रोमो, एक एक्स जीन है और एक वाई जीन है, ये दोनों ही अलग अलग कैरेक्टर्स को बताएंगे क्योंकि एक पे प्रेजेंट है। ऐसे ही जो इसके सामने वाला जो क्रोमोसोम कंटेन करेगा एक्स वाला, ये एक ही कैरेक्टर को बताएंगे और ये वाई एक ही कैरेक्टर को बताएंगे, लेकिन ये दोनों एक कैरेक्टर को नहीं बताएंगे। हो सकता है ये दोनों अलग अलग कैरेक्टर्स के लिए रिस्पॉन्सिबल हो, हो सकता नहीं, ये पक्का ऐसा ही है, ये दोनों ही दो कैरेक्टर्स के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं।
अगर क्रॉसिंग ओवर होता है और क्रॉस ओवर यहाँ से हुआ है, ठीक है, क्रॉस ओवर जेनेटिक मटेरियल का चेंज, तो यहाँ पे जेनेटिक मटेरियल का चेंज हुआ है, तो ये वाला जो क्रोमोसोम वाला होगा, यहाँ पे जो ये दो जीन्स होंगे वो एक ही तरीके से, ऐसा नहीं होगा कि इनके बीच में से क्रॉस ओवर हुआ है, ये दोनों एक ही गैमीट में जाएंगे, इन दोनों की INHERITANCE एक साथ होगी, ठीक है, ये एक साथ जाएंगे एक, अ, किसी पर्टिकुलर, अ, गैमीट में, जब, जब मियोसिस के टाइम पे क्रॉस ओवर होगा तो। तो इस टाइप का जो INHERITANCE कहलाता है इसे कहते हैं लिंकेज, क्योंकि ये दोनों लिंक्ड होके गए हैं एक ही क्रोमोसोम में, अ, एक ही गैमीट में, तो इस तरीके का कह, इसको कहते हैं लिंकेज। और लिंकेज ग्रुप क्या हुए, हमारे पास 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स हैं और हमारे पास 23 ग्रुप्स हैं लिंकेज ग्रुप्स, ठीक है। इन केस ऑफ मेल यहाँ पे 24 हो सकते हैं, 24 माने जाते हैं क्योंकि एक्स और वाई जो होते हैं एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं, मतलब एक्स का कंपोजिशन वाई से एकदम सिमिलर नहीं मिलता है, वाई का कंपोजिशन थोड़ा अलग होता है, इसलिए जैसे ये दोनों ही होमोलोगस क्रोमोसोम है, होमोलोगस क्रोमोसोम में कंपोजिशन सेम है और यहाँ पे जितने भी जीन है वो आपस में एक दूसरे से पास ही में प्रेजेंट है, तो ये जो, जो एक तरीके का ये एक ग्रुप बन रहा है, जो एक पेयर है, ये एक लिंकेज ग्रुप कहलाता है। इसमें सेम कंपोजिशन है और सेम तरीके के जीन्स प्रेजेंट हैं, इसलिए ये क्या कहलाता है, लिंकेज ग्रुप कहलाता है। ऐसे ही जो हमारे पास 23 पेयर्स प्रेजेंट हैं वो सारे ही लिंकेज ग्रुप कहलाएंगे, मतलब in case of humans 23 linkage group होते हैं, एक लिंकेज ग्रुप में दो होमोलोगस क्रोमोसोम होते हैं, ठीक है। इन केस ऑफ ह्यूमन ये 24 हो सकते हैं। अब यहाँ पे हमको क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, ऐसा कौन सा मैकेनिज्म है जो कॉज करता है जीन को मूव कराने के लिए linkage group other, other type के लिंकेज ग्रुप में, मतलब एक लिंकेज ग्रुप से दूसरे लिंकेज ग्रुप में, मतलब होमोलोगस क्रोमोसोम्स के बीच में अगर जेनेटिक मटेरियल का चेंज हुआ तो ये मैकेनिज्म नहीं कहलाएगा, यानी कि क्रॉस ओवर जो है वो ऑप्शन रॉन्ग होगा। क्रॉस ओवर में क्या होता है, दो होमोलोगस क्रोमोसोम्स के बीच में जेनेटिक मटेरियल का चेंज होता है, लेकिन यहाँ पे दो होमोलोगस अगर क्रोमोसोम प्रेजेंट है तो ये क्या कहलाते हैं, एक लिंकेज ग्रुप कहलाते हैं। और हमको क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि एक लिंकेज ग्रुप से दूसरे लिंकेज ग्रुप में अगर जो चेंजेस होते हैं जेनेटिक मटेरियल का, वो मैकेनिज्म क्या कहलाता है, तो क्रॉस ओवर रॉन्ग होगा। इन्वर्जन क्या है, इसके बारे में बात कर लेते हैं। इन्वर्जन क्या होता है, inversion when chromosome rearrange segments of a chromosome, मतलब क्रोमोसोम अपने ही सेगमेंट्स को अगर rearrangement, rearrangement of the chromosome, ऐसा कह सकते हैं कि जो क्रोमोसोम्स के सेगमेंट्स हैं या जो जीन का जो ऑर्डर है उसको रीअरेंजमेंट करना, उसको रीअरेंज करना हो सकता है कि वो, अ, क्या करे, एंड टू एंड रीअरेंज करें या बीच में से सेगमेंट्स जो हैं वो वा-, वापस से ब्रेक होके, पहले ब्रेक होंगे फिर उसके बाद वापस से जुड़ जाएंगे। तो ये जो रीअरेंजमेंट का जो चीज़ है उसे कहते हैं इन्वर्जन। तो यहाँ पे तो जेनेटिक मटेरियल का चेंज नहीं हो रहा है, तो ये वाला ऑप्शन भी रॉन्ग होगा।
हमारे पास डुप्लीकेशन भी ऑप्शन है। डुप्लीकेशन का मतलब होता है एक और एक या एक से ज़्यादा कॉपीज अगर प्रेजेंट है जीन क्रो जीन की या क्रोमोजोम की। हो सकता है क्रोमोजोम, जैसे हमने एन्यूप्लॉइडी और पॉलीप्लॉइडी की बात की थी, जब पूरा एक ही सेट कॉपी हो जा रहा था तो वो पॉलीप्लॉइडी कहला रहा था, और जब एक क्रोमोजोम सेट में से हो सकता है कि एक क्रोमोजोम की कॉपी हो जाए या दो क्रोमोजोम की कॉपी हो जाए, ट्राइसोमी टेट्रासोमी, तो ये क्या कहला रहा था, एन्यूप्लॉइडी। तो ये जो डुप्लीकेशन है इससे भी जेनेटिक मटेरियल का चेंज नहीं हो रहा है, केवल डुप्लीकेशन हो रहा है जेनेटिक मटेरियल का, तो ये ऑप्शन भी रॉन्ग होगा। लास्ट बचता है translocation. Translocation is a process of exchanging genetic material between non homologous chromosomes and trans यहाँ पे ट्रांसलेशन नहीं है, translocation moves gen genes of a one linkage group to the another. इसकी वजह से क्या होता है, एक लिंकेज ग्रुप, क्योंकि हमने कहा था एक लिंकेज ग्रुप क्या हुआ, जो दो होमोलोगस क्रोमोसोम्स होते हैं उनका सेट कहलाता है एक लिंकेज ग्रुप। ऐसे ही जो दूसरा होमोलोगस क्रोमोसोम का सेट होगा वो भी दूसरा लिंकेज ग्रुप होगा। तो ये दो लिंकेज ग्रुप हो गए, मान लीजिए फर्स्ट वाला और एट्थ वाला, जो फर्स्ट वाला क्रोमोसोम का सेट है और एट्थ वाला जो क्रोमोसोम का सेट है वो दो अलग अलग टाइप के लिंकेज ग्रुप हो गए। लेकिन ये एक दूसरे से तो अलग हैं, ये एक दूसरे के नॉन होमोलोगस हैं। मतलब फर्स्ट वाला जो सेट होगा वो एट्थ वाले सेट के क्रोमोसोम से आपस में कंपोजिशन नहीं मिलता होगा। तो ये नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम हुए और नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम दो अलग अलग लिंकेज ग्रुप हुए, और इनके बीच में जेनेटिक मटेरियल का ट्रांसफर, जो ट्रांसपोर्टेशन होता है, जो ट्रांसफ़र होता है जेनेटिक मटेरियल का, वो क्या कहलाता है, ट्रांसलोकेशन। क्रॉसओवर में केवल जेनेटिक मटेरियल एक्सचेंज होता है बिटवीन होमोलोगस क्रोमोसोम, लेकिन होमोलोगस क्रोमोसोम एक ही लिंकेज ग्रुप है, तो एक क्रॉसओवर नहीं होगा यहाँ पे। हमको क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, दो अलग अलग लिंकेज ग्रुप के बीच में जेनेटिक मटेरियल का चेंज, ये मैकेनिज्म कहलाता है ट्रांसलोकेशन, क्रॉसओवर नहीं। ठीक है, तो यहाँ पे कंफ्यूजन होती है, क्रॉसओवर पे टिक कर लेते हैं कभी कभी। ये ध्यान रखना है कि एक जो होमो होमोलॉगस क्रोमोसोम का सेट है वो एक ही लिंकेज ग्रुप है, और दो लिंकेज ग्रुप के बीच में जो जेनेटिक मटेरियल का एक्सचेंज होता है वो ट्रांसलोकेशन के थ्रू होता है। Exchange genetic material, exchange of genetic material between non homologous chromosomes, translocation यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many genetically different gametes can be made by an individual of genotype this. इस जीनोटाइप से कितने इंडिविजुअल्स गैमीट बन सकते हैं, अलग अलग गैमीट्स फॉर्म हो सकते हैं। और अज्यूम किया जा रहा है ये इंडिपेंडेंटली असॉर्ट हो रहे हैं, मतलब यहाँ पे किसी में भी लिंकेज ग्रुप प्रेजेंट नहीं है। इनमें से जितने भी जीन्स हैं हो सकता है एक क्रोमोसोम पे प्रेजेंट हो लेकिन दूर दूर प्रेजेंट हो, जिससे क्रॉसिंग ओवर अगर होगा तो वो अलग अलग टाइप में डिवाइड हो जाएंगे, यानी कि इनमें लिंकेज नहीं मिलेगी। और हो सकता है कि वो अलग अलग क्रोमोसोम पे प्रेजेंट हो।
एक जैसे ए कैरेक्टर है, जो ए जीन है वो प्रेजेंट होगा फर्स्ट वाले सेट पे, और जो सेकंड वाला है बी, ये हो सकता है एट्थ क्रोमोसोम पे प्रेजेंट हो, इस तरीके से अलग-अलग है। तो ये इंडिपेंडेंटली असॉर्ट हो रहे हैं। तो कितने टाइप के गैमीट्स बन सकते हैं, ये क्वेश्चन जून 2012 में आ चुका है। ऑप्शन हैं तीन, पाँच, आठ और बत्तीस। इनमें से कितने टाइप के, आ, कितने टाइप के गैमीट्स हमको मिल सकते हैं। तो गैमीट फॉर्म करने का और गैमीट कितने बनेंगे इसको आइडेंटिफाई करने का एक बहुत सिंपल मेथड होता है। अगर हमको बहुत सारे कैरेक्टर्स एक साथ दिए गए हैं तो, अगर ये मोनोहाइब्रिड क्रॉस का होता, केवल एक कैरेक्टर को लेके होता या दो कैरेक्टर को लेके होता, तो हम आसानी से गैमीट्स फॉर्म कर सकते थे। लेकिन यहाँ पे पाँच अलग-अलग टाइप के कैरेक्टर्स दिए गए हैं, मतलब एक गैमीट में पाँच टाइप के जीन्स इंक्लूड होंगे और हर एक गैमीट में पाँच अलग-अलग टाइप के गैमीट्स इंक्लूड होंगे। जैसे दो में दो डाई हाइब्रिड क्रॉस करते थे तो वहाँ पे दो टाइप के गैमीट्स मिलते थे, जैसे आर आर है, आर और वाई, इस टाइप का, इस टाइप का एक गैमीट बनता था, कोई इस तरीके का गैमीट बनता था। या अगर हम मोनोहाइब्रिड की बात करें तो कुछ इस तरीके के गैमीट बनते थे। तो वैसे ही यहाँ पे जो गैमीट बनेगा, एक गैमीट में भी पांच टाइप के डिफरेंट टाइप के जीन्स प्रेजेंट होने ज़रूरी हैं, ठीक है। तो इसको जानने के लिए, ये आइडेंटिफाई करने के लिए कि पॉलीहाइब्रिड अगर है, या हो सकता है कि चार से पाँच से छः से ज़्यादा कैरेक्टर्स हमको दिए गए हैं, तो उस कंडीशन में एक मेथड आता है जिसका नाम है फोकलाइन मेथड। इसके थ्रू हम आसानी से जान सकते हैं कि कितने गैमीट्स फॉर्म होंगे और वो गैमीट्स कौन-कौन से होंगे। तो किस तरीके का होता है ये मेथड, इसमें क्या करते हैं, हमारे पास जितने भी हेटेरोजाइगस जीन्स हैं, हेटेरोजाइगस जीन्स को फोक की तरह अलग-अलग करके दिखाते हैं, क्योंकि ये दोनों ही अलग-अलग टाइप के हैं, कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स हैं। और अगर होमोजाइगस है तो वहाँ पे केवल एक ही दिखाते हैं। यहाँ पे दो फोक नहीं बनाई हुई, क्योंकि अगर हम दोनों ही बी को करेंगे, जैसे यहाँ पे दो फोक हैं तो यहाँ पे जो है हमने सी को दिखाने के लिए दो फोक नहीं की है यहाँ पे यूज़, ऐसे सी और ऐसे सी, ऐसे सी, ऐसे सी नहीं बताया है। क्यों? क्योंकि ये क्या है, होमोजाइगस कंडीशन में है। ये अगर किसी में जाएगा भी तो सी के रूप में जाएगा, कैपिटल सी है, रेसेसिव सी है, तो ये रेसेसिव ही तरीके से जाएगा। और यहाँ पे ये जैसे यहाँ पे है ये हेटेरोजाइगस कंडीशन में है तो हमको ए भी लिखना पड़ेगा और बी भी लिखना पड़ेगा, सॉरी कैपिटल ए भी लिखना पड़ेगा और स्मॉल ए भी लिखना पड़ेगा। जैसे बी है, ये भी हेटेरोजाइगस कंडीशन में है, तो हमको हर एक किसी के साथ इसको क्रॉस करवाना पड़ेगा, हर एक के साथ इसको इंक्लूड करना पड़ेगा, इस वाले ए के साथ भी, इसके साथ भी, और इनके चार टाइप के बन जाएंगे। और जैसे सी की बात करें या डी की बात करें, ये होमोजाइगस कंडीशन में है, तो इनको अगर एक एक बार भी इंक्लूड कर दें तो भी चलेगा, क्योंकि ये हर किसी में उसी तरीके से जाएंगे। इसके दो अलग-अलग एलील्स नहीं हैं, दोनों ही एलील्स क्या है, रेसेसिव हैं या तो डोमिनेंट है, कोई एक रेसेसिव एक डोमिनेंट इस तरीके का नहीं है, ठीक है। तो इसको इस तरीके से करेंगे।
ए, फिर ए के साथ बी दो बार हो जाएंगे, फिर ऐसे ही सी और डी को भी हम एक ही बार इंक्लूड करेंगे। ई क्या है, हेटेरोजाइगस कंडीशन में है, इसको इसके लिए दोनों सबके साथ दो दो बार इंक्लूड करना पड़ेगा। कैपिटल ई को भी इंक्लूड करेंगे और स्मॉल ई को भी इंक्लूड करेंगे, कुछ इस तरीके से। और फिर हमको इन सबको जोड़ना है, जैसे हमने इस तरीके की फोकलाइन मेथड से इसको किया और उसके बाद सबको जोड़ा, तो सबसे पहला गैमीट बनेगा ये वाला, फिर दूसरा गैमीट बनेगा ये वाला, फिर तीसरा गैमीट बनेगा ये वाला और चौथा गैमीट बनेगा ये वाला। ये तो ऊपर के केस में था। अब हमको स्मॉल ए के साथ भी गैमीट बनेंगे, ये वाला भी तो आगे सॉर्ट होगा, ये वाला एलील भी तो किसी और गैमीट में जाएगा। तो इस एलील के साथ पहले इसको इंक्लूड करेंगे, फिर इसको इंक्लूड करेंगे, फिर ये वाला इंक्लूड होगा और फिर ये वाली लाइन का इंक्लूड होगा। तो इस तरीके से ये गैमीट बनेंगे जिसमें पाँच के पाँच जो जीन्स हैं वो इंक्लूडेड हैं। और ये गैमीट कितने बने, यहाँ पे आठ डिफरेंट टाइप के गैमीट्स हमको मिलेंगे, ठीक है। एक है A B, capital A capital B, small C, capital D and capital E. ऐसे ही करके अलग अलग टाइप के, जैसे फोकलाइन मेथड में हमने देखा, फर्स्ट वाला इन सबको लिया और एक गैमीट बना, फिर इन सबको लिया, फिर दूसरा गैमीट बना, सॉरी ये वाला पहले इसको, फिर इसके साथ, और फिर इसके बाद इसके साथ, फिर ये वाला गैमीट, और फिर ये इसको फिर से इंक्लूड किया क्योंकि यहाँ पे स्मॉल ई को भी जोड़ना है, फिर स्मॉल ई वाला। तो इस तरीके से चार ऊपर से बने और चार इसके साथ भी ऐसे ही इंक्लूड होंगे, स्मॉल ए भी है यहाँ पे। इस तरीके से आपको आठ गैमीट यहाँ पे मिलेंगे। तो इस पर्टिकुलर जीनोटाइप से हमको आठ गैमीट फॉर्म होंगे। हमको कितने गैमीट मिलेंगे, अगर इसका हम निकालेंगे तो यहाँ पे से आठ डिफरेंट टाइप के गैमीट्स फॉर्म होंगे जो कि इंडिपेंडेंटली असॉर्ट हो रहा है, क्योंकि अगर लिंकेज होता तो आठ नहीं मिल पाते, लेकिन यहाँ पे लिंकेज नहीं है, ये इंडिपेंडेंटली असॉर्ट हो रहे हैं। तो इस तरीके से हमको आठ गैमीट मिलेंगे और अगर ये क्रॉस करवाया जाता है किसी के साथ तो वहाँ से भी आठ गैमीट मिलेंगे। फिर वहाँ पे से आठ और आठ, फिर इनके मिलने के चांसेस किस तरीके से होते हैं ये अलग से हम पनेट स्क्वायर द्वारा देखते हैं। तो यहाँ पे कितने गैमीट्स हैं, यहाँ पे केवल गैमीट फॉर्म बताना है कि गैमीट कितने बनेंगे, तो यहाँ पे आठ गैमीट बनेंगे। थर्ड वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, a cross is made between a pure breeding plant having red coloured flowers with a pure breeding white coloured flowers. Means जो दूसरा वाला है वो क्या है, एक जो प्लांट है वो कंसिस्ट करता है रेड कलर के फ्लावर को, इसका क्रॉस कराया गया है एक ऐसे प्लांट से जिसके पास वाइट कलर्ड फ्लावर है और ये दोनों प्योर ब्रेड हैं, हाइब्रिड नहीं है, ठीक है। तो मतलब किस तरीके से ये जो होगा, ये जीन्स जो पहला वाला प्लांट है उसके पास जो दोनों जीन्स हैं वो होमोजाइगस वाली कंडीशन में होंगे, मतलब जो होमोलॉगस क्रोमोसोम्स के दो जीन हैं वो होमोजाइगस है, एक जैसे दिखने वाले हैं, अ, उनमें से कोई अलग-अलग चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है, हाइब्रिड लाइक का नहीं है इस तरीके का। और जो दूसरा वाला प्लांट है वो क्या है, प्योर ब्रेड वो भी दूसरा भी प्योर ब्रेड है और वो दूसरा वाला रेसेसिव होगा क्योंकि रेड कलर फ्लावर डोमिनेंट होते हैं ओवर वाइट कलर फ्लावर के। तो इस तरीके का कुछ इनका जीनोटाइप होगा और फिनोटाइप हमको पता है रेड कलर और वाइट कलर फ्लावर। इन दोनों के बीच में क्रॉस करवाया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, ये क्रॉस क्या कहलाता है। सिंपल सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन आ चुका है दिसंबर 2013 में। ऑप्शंस हैं test cross, monohybrid cross, dihybrid cross and back cross. तो ये चारों चीज़ क्या होती है उसको जान लेते हैं, उसके बाद आंसर की बात करेंगे। सबसे पहला बैक क्रॉस की बात करें अगर, तो बैक क्रॉस में होता है cross between F one offspring with either of, either of the two parents are known as back cross. मतलब जो ऑफस्प्रिंग आएगी uh, किसी uh, दो पेरेंटल जनरेशन के बीच में क्रॉस करवाने के बाद जो ऑफस्प्रिंग आएगी एफ वन जनरेशन में, उसका क्रॉस किसी पेरेंट जनरेशन दोनों में से किसी एक के साथ अगर क्रॉस करवाएँ तो वो क्रॉस कहलाता है बैक क्रॉस। और टेस्ट क्रॉस इसी का मॉडिफाइड एक टाइप है जिसमें क्या किया जाता है, जो एफ वन ऑफस्प्रिंग है वो अगर हेटेरोजाइगस कंडीशन में है, ये जानने के लिए कि जो ऑफस्प्रिंग है उसका जीनोटाइप क्या है, ऑफस्प्रिंग का क्रॉस कराया जाता है प्योर रेसेसिव वाले पेरेंट के साथ, ठीक है, डोमिनेंट वाले के साथ नहीं, प्योर रेसेसिव वाला जो होगा उसके साथ उसका क्रॉस करवाया जाता है। तो यहाँ पे हाइब्रिड का क्रॉस करवाया जाता है प्योर रेसेसिव वाले के साथ पेरेंटल जनरेशन में। इस क्रॉस को कहते हैं टेस्ट क्रॉस और ये यूज़ किया जाता है ये जानने के लिए कि जो हेटेरोजाइगस या जो हाइब्रिड हमको मिली है ये इसका जीनोटाइप क्या है, इसका जीनोटाइप जानने के लिए ये क्रॉस करवाया जाता है। तीसरा जो मोनोहाइब्रिड क्रॉस है, monohybrid cross inheritance of one pair of contrasting characters. Monohybrid cross का मतलब है जब केवल एक कैरेक्टर को लेकर हम क्रॉस करवाएं तो उस टाइप का जो क्रॉस कहलाएगा वो क्या कहलाएगा, मोनोहाइब्रिड क्रॉस। मतलब केवल एक कैरेक्टर को, जैसे फ्लावर कलर है तो दोनों ही जो, जो पेरेंट हैं उनमें केवल हम एक ही कलर या एक ही टाइप का जो कैरेक्टर है उसी को लेके क्रॉस करवाएं, दो तीन क्रॉसेस या दो तीन टाइप को लेके क्रॉस ना करवाएं, ये क्रॉस कहलाता है मोनोहाइब्रिड क्रॉस। वैसे ही डाई हाइब्रिड क्रॉस जब हम दो कैरेक्टर को लेके क्रॉस करवाएं, जैसे फ्लावर कलर को लेके और शीट कलर को लेके, शीट कलर और शीट शेप को लेके, ऐसे जो क्रॉसेस होते हैं दो कैरेक्टर्स को एक साथ लिया जाता है जब, तो वो कहलाता है डाई हाइब्रिड क्रॉस। और उसके बाद एक से दो से ज़्यादा अगर कैरेक्टर्स को ले रहे हैं तो पॉली हाइब्रिड क्रॉस। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया था, बैक क्रॉस नहीं है, टेस्ट क्रॉस भी नहीं है, हाइब्रिड के साथ नहीं कराया जा रहा है, पेरेंटल जनरेशन के साथ कोई क्रॉस नहीं हो रहा है, यहाँ पे एक कैरेक्टर को लेके, फ्लावर कलर को लेके क्रॉस करवाया जा रहा है, ना कि दो कैरेक्टर्स को लेके। तो ये कौन सा क्रॉस होगा, मोनोहाइब्रिड क्रॉस, क्योंकि यहाँ पे केवल एक, एक टाइप को लेके, एक कैरेक्टर को लेके क्रॉस करवाया जा रहा है और कैरेक्टर क्या है, फ्लावर कलर, या तो वो रेड होगा या तो वो वाइट होगा। तो इन दोनों के बीच में, और वो दोनों ही क्या है, प्योर ब्रेड है, ठीक है। तो इस टाइप का क्रॉस होगा मोनोहाइब्रिड क्रॉस। अगर दो से ज़्यादा कैरेक्टर दिए गए हैं या केवल दो या दो कैरेक्टर्स की अगर हमको क्रॉसिंग बताई गई है तो वो उस टाइप का क्रॉस कहलाएगा डाई हाइब्रिड क्रॉस, ठीक है।
तो ये थे कुछ important questions related to inheritance biology और ये सारे क्वेश्चन PART B के क्वेश्चन हैं। आगे और क्वेश्चंस के साथ बात करेंगे। Thank you so much.